Hello and welcome my dear soul family. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ सभी अपने घरों में खुश हो और अपनों के साथ सुरक्षित हो। फर्स्ट ऑफ ऑल इस रीडिंग की शुरुआत मैं करूँगी आप सभी से एक प्यारा सा सॉरी बोल के। I am so sorry my lovely soul family. कल एक्चुअली क्या हुआ ना कि बहुत ज़्यादा बारिश हो गई एंड फिर क्या हुआ कि रीडिंग अपलोड नहीं हो पाई, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई, टाइम भी लगा, तो मैंने सोचा आप सभी को इन्फॉर्म कर दूं। I am so sorry. मुझे इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स आए, मैसेजेस आए कि मैम हमें अभी भी आपकी रीडिंग का इंतज़ार है। तो ऐसे कमेंट्स पढ़ के, ऐसे मैसेजेस पढ़ के ऐसा लगता है हाँ यार कोई तो है जो इंतज़ार कर रहा है, कोई तो है जो रीडिंग का बहुत बेसब्री से you know वो रुक नहीं पा रहे हैं। तो I am so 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 grateful for all of you people कि आप सब मेरी फैमिली का एक पार्ट हो और आप हमेशा से सपोर्ट करते आए हो अपने लाइक से, चाहे अपने फीडबैक से, कमेंट से। और बहुत सारे लोगों का मैसेज आता है कि मैम हमें इतनी ज़्यादा रीडिंग अच्छी लगी कि हमसे रेजोनेट भी नहीं हुई, बट फिर भी कोई ऐसा है हमारी लाइफ में हमें लगा कि उससे रेजोनेट होगी तो हमने उसको भेज दिया, तो वो आपका एक न्यू सब्सक्राइबर है and they love your channel a lot. तो थैंक यू सो मच. इस टाइप का प्यार मुझे बहुत अच्छा लगता है। I am so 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 grateful for all of you. तो आज की रीडिंग होने वाली है बहुत ही ज़्यादा यूनिक, क्योंकि आज की रीडिंग में हम देखने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त आपके पर्सन के इमोशंस क्या कहते हैं, जानने की कोशिश करेंगे इस वक्त इनके दिल में क्या चल रहा है। तो जैसा कि हमेशा से हम करते ही हैं, मेडिटेट कीजिए, अपने पर्सन का नाम लेते रहिए ताकि उनकी एनर्जी के साथ हम कनेक्ट कर पाए। जब तक मैं कार्ड्स निकाल के शफल कर रही हूँ, आपको अपने पार्टनर की एनर्जी पे मेडिटेट करना है और उनके बारे में ज़रूर से सोचना है। Thank you so much angels, हमें गाइडेंस प्रोवाइड कीजिए। Thank you so much. Five of coins, Knight of Swords, the Tower यहाँ पे आ गया है, the Fool, my God, दो कार्ड्स एक साथ, द लवर्स, हायरफेंट जी भी हमारे यहाँ पे आ गए हैं। टॉरस की एनर्जी मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। हो सकता है आप हों टॉरस या आपके पार्टनर हों। किंग ऑफ सोर्ड्स आ गया, एयर साइन बहुत ज़्यादा है।
द एम्प्रेस का कार्ड भी आ गया है, द हर्मिट। ओके, इस वक्त मैं देख पा रही हूँ, सबसे पहले मैं बताऊंगी इस पर्सन के बारे में, इस वक्त वो क्या महसूस कर रहे हैं। इनके आसपास ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा तन्हाई है, बाहरी दुनिया से बिल्कुल कट चुके हैं, या फिर बहुत ज़्यादा कम बात होती है इनकी, या फिर ये मान लीजिए इन्होंने खुद को अपने ही बनाए हुए कमरे में बंद कर लिया है, जहाँ पे उन्होंने खिड़कियाँ तक बंद कर ली है कि बाहर से कोई भी इंसान, कोई भी हवा, किसी टाइप की नई एनर्जी इनके पास ना आ सके। जी हाँ, मुझे लगता है जितना ये जानते हैं, ठीक है, जितना भी लोगों से मिले हैं, इनका एक्सपीरियंस लोगों से बिल्कुल भी सही नहीं रहा है और हर किसी को ये एक तरीके से जज करने लगे हैं। एक चीज़ और मैं बता रही हूँ, यहाँ पे ना इनके जो पुराने एक्सपीरियंस है उसी को लेके इन्होंने पूरी ज़िंदगी को आगे का देख लिया है। ऐसा लग रहा है कि अगर इन्होंने कोई चीज़ कर दी है तो ये हमेशा अपने आप को ब्लेम कर रहे हैं। इनको किसी ने अगर हर्ट कर दिया तो ये सोच रहे हैं कि हर कोई धोखेबाज होता है। पुरानी एनर्जी को अपने आसपास लिए हुए ये बैठे हुए हैं एक जगह, और मुझे लगता नहीं है कि ये नई एनर्जी को वेलकम करने के लिए बिल्कुल भी रेडी हैं। दूसरी बात ये, नाइट ऑफ सोर्ड्स यहाँ पे आया है। मुझे लगता है इस पर्सन में ना इस वक्त ईगो बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है। और आप यकीन मानो इसी पर्सन की ईगो की वजह से इन्होंने बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ियाँ भी की हैं हाल फ़िलहाल में। ऐसा लगता है कि ये पर्सन बहुत आपको याद करते हैं, ये आपके पास आकर अपनी चुप्पी को तोड़ना चाहते हैं। आप दोनों के बीच में जो ये जो टेंशन वाली एनर्जी है ना, उसको बदल के ये कुछ अच्छा करना चाहते हैं। न्यू बिगनिंग्स में ये विश्वास रखते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कि शायद ये अपने किसी गुस्से के कारण ऐसा नहीं कर रहे हैं। जी हाँ, मैंने कहा ना, आपके और इनके बीच मुझे इनकी ईगो आती हुई नज़र आ रही है। इनके मन में ये चल रहा है कि यार इसने तो मुझे ऐसे बोला था, इसने तो मुझे इतना सुनाया, इसने तो मुझे कभी भी नहीं छोड़ा। जब भी बोलना हो, आपने हो सकता है कि कभी इनसे रूडली बात किया हो या फिर कभी इनको डांट दिया हो क्योंकि हक जताया हो, पर मुझे लगता है उस बात को लेके ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा गुस्से में है और बार-बार उसी चीज़ को याद करते हैं और सोचते हैं कि अब मुझे इनकी ओर नहीं जाना है। पर इनको ये टावर मोमेंट बहुत परेशान कर रहा है। यकीन मानो आप दोनों का सेपरेशन एकदम से अचानक से हुआ है, एकदम अचानक। और बहुतों के साथ मैं देख रही हूँ ऐसा हुआ है कि सब कुछ सही चल रहा था और एकदम से इस पर्सन ने आपको ब्लॉक कर दिया या तो कम्युनिकेशन कट कर दिया एकदम से, पर इनकी तरफ से होता हुआ ज़्यादा नज़र आ रहा है।
ठीक है, मुझे ये भी लग रहा है कि जब इन्होंने आपको हर तरफ से रोका है अपने पास आने के लिए, आपने कोशिश भी की है शायद इन तक जाने की। मुझे लगता है आपने काफ़ी बार कोशिश की है, पर हर बार इन्होंने आपको इग्नोर किया है। पर यहाँ पे जो एनर्जी है ना, वो एक चीज़ और बता रही है, क्योंकि ये पर्सन अभी ईगो में अंधे हैं, क्योंकि ये पर्सन अपनी दिल की कम दिमाग की सुन रहे हैं, ये पर्सन अभी बहुत ज़्यादा चांसेस है कि गलत डिसीजन ले सकते हैं। The fool का कार्ड हमें बता रहा है कि पर्सन एक्सप्लोर करने के लिए तैयार है। देखिए, दो चीज़ें यहाँ पे सामने आ रही है, मतलब ऐसा लग रहा है कि एक तीर से दो निशाने हो रहे हैं। कैसे? एक तरफ को तो ये पर्सन पास्ट से हटने के लिए तैयार नहीं है, अपनी लव लाइफ को लेकर पुरानी बातों को लेके बैठे हुए हैं। ये सोच रहे हैं कि अब नया ना कुछ होने वाला है, ना ही कोई अब लाइफ में आने वाला है, नई एनर्जी को आने नहीं देना। बस जितना मैंने जान लिया ना लोगों को, जितना मैंने समझ लिया वो मेरे लिए बहुत था, सब जान लिया। ये कह रहे हैं कि कि बहुत एक्सपीरियंस्ड हो गए, अपने आप को एक्सपीरियंस्ड मान रहे हैं। पर दूसरी तरफ से ये सोच रहे हैं कि जब अगर ये नई शुरुआत करेंगे तो मुझे आगे का कुछ नहीं सोचना है, चाहे सही हो चाहे गलत हो, मुझे तो कदम बढ़ा देना है। और यहीं पे ये गलती करते हैं लोगों की पहचान करने में। यहाँ ऐसा लगता है कि ये पर्सन, प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, ऐसा लग रहा है कि नए ऑप्शंस को अपनी लाइफ में लाने के लिए तैयार लग रहे हैं मुझे, पर ये बिना सोचे समझे ये चीज़ कर रहे हैं, रिस्क ले रहे हैं। हो सकता है ये चीज़ गलत हो सकती है, क्योंकि ये बिल्कुल भी थिंकिंग से नहीं हो रही है, लॉजिकल थिंकिंग नहीं लगा रहे। यहाँ पे द लवर्स का कार्ड है, डेफिनेटली पता चल रहा है दोनों के बीच में बहुत कुछ अलग-अलग है। उनकी तरफ से बताएं तो वो कुछ और स्टोरी बताएंगे, उनकी स्टोरी में आप विलन हो, पर आपकी स्टोरी अगर देखा जाए तो आप इनको विलन तो नहीं मानते, लेकिन आपकी तरफ से मुझे ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है कि ये पर्सन बीस्ट बने हुए हैं ऊपर से, पर अंदर से बहुत सॉफ्ट इंसान है। ये आपकी एनर्जी मुझे यहाँ पे कह रही है। तो फिर भी आप दोनों लवर्स वाली एनर्जी में दिखाई दे रहे हो। कोई किसी को अकेला छोड़ने के लिए राज़ी नहीं है, ना ही मुझे लगता है कि कोई किसी से मूव ऑन करना चाहता है। इस केस में तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा है। दोनों ही अंदर अंदर एक दूसरे के लिए अभी भी इंतज़ार कर रहे हो और ये चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि आप दोनों एक दूसरे को इस समय भी बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हो। यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कुछ आपकी एनर्जीज़ के बारे में बताना चाहूँगी। आप अपने पर्सन को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करना चाहते हो, बहुत ज़्यादा। मुझे लगता है कि जब आप दोनों साथ भी थे तब आपने इनके लिए अपने दोस्तों को, परिवार को, या फिर ये मान लीजिए इनके लिए आपने अपने बहुत सारे दायरे तोड़े हैं।
जो चीज़ आप पहले नहीं करते थे वो भी आपने इनके लिए की है और बहुत सारे खतरे मोल ले लेके की है। ऐसा भी लगता है कि इनके लिए अपनी फैमिली से झूठ बोला है इन्होंने। अगर अगर ये आपकी फैमिली में नोन है तो इन्होंने हो सक अरे यार ये ऐसा भी लग रहा है कि हो सकता है कि आपके रिलेटिव में से कोई है, बार बार ऐसा लग रहा है। तो अगर ये नोन भी हैं तो आपने इनकी बातें छुपाई है अपने घर पे, इनको बचाने के लिए किसी चीज़ से, और इनको हर चीज़ में आपने गाइड किया है, अच्छे बुरे में सब में गाइड किया है। एक चीज़ और भी दिखाई दे रही है, इनके साथ रह के आप बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग का भी शिकार हुए हो। हालांकि ये आपके सबसे क्लोज थे, पर ऐसा लग रहा है कि इन्होंने आपको बहुत गलत समझा है, इन्होंने आपको बहुत कठोर समझ लिया है। इनको लगता है कि आप इनको डांटते हो या आप इनको कुछ बोलते हो तो आपको बुरा नहीं लगता, उसके बाद आप डांट के चले जाते हो, आपका मन भर जाता है। पर मुझे लगता है कि ऐसा नहीं है। इनको बोलने के बाद आपका पूरा दिन भी ख़राब जाता है। आप उसी बारे में सोचते रहते हो कि अगर मैं गुस्सा भी हूँ तो ये आपको मनाते क्यों नहीं हैं, इस चीज़ों को हील करने की कोशिश नहीं करते। आपका मन हमेशा ये कहता है। पर मुझे लगता है कि आज भी कहीं ना कहीं आप इनके लिए प्रेयर ज़रूर करते हो। जहाँ ये आपको गुस्से की नज़र से देख रहे हैं इस वक्त, मुझे लगता है कि आपके दिमाग में इनके लिए फीलिंग्स बहुत नॉर्मल नॉर्मल दिखाई दे रही है। आप गुस्से में तो बिल्कुल नहीं नज़र आ रहे हो, इनके लिए अभी गुस्सा आपके अंदर मुझे बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा है। Okay, nine of wands, page of wands. जैसे कि मैंने आपको बताया, इस पर्सन की खुशी जैसे कि छिन सी गई है। मुझे लगता है कि इनकी लाइफ के जितने भी ऐशो आराम हैं, या पहले ये बहुत स्टाइलिश हुआ करते थे और सोचते थे कि बहुत कूलनेस में जीना है और लाइफ इतनी इजी है, मुझे ऐसा लगता है कि अब रियलिटी इनके सामने आ रही है। सच्चाई जब से इनके सामने आई है तब से मुझे लगता है कि ये बहुत दुखी दुखी से रहने लगे हैं। स्पेशली मैं देख रही हूँ इस सेपरेशन के बाद ये पर्सन पहले तो नॉर्मल थे, अब ये और ज़्यादा नॉर्मल हो गए हैं और ज़्यादा बोरिंग किस्म के हो गए हैं। ऐसा लगता है ये बाहर जाना ज़्यादा अवॉइड करते हैं, सिर्फ काम से बाहर जाते हैं, और वैसे अगर कभी छुट्टी मिले तो ये घर पे ही रहते हैं, बस घर वालों के साथ या तो बातचीत होगी या नहीं भी होगी। मुझे लगता है बहुत सारे लोगों के केसेस में इनकी फैमिली से भी अभी बहुत ज़्यादा अनबन चल रही है और इस केस में ये खुद ही खुद में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं या फ़ोन पे लगे रहते हैं पूरे दिन, ऐसा लग रहा है। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी, ये पर्सन अपने पास्ट को पकड़ के बहुत ज़्यादा करीब रखते हैं। इस वजह से इनकी लाइफ में जो न्यू बिगनिंग्स भी होती है, जो ये खुद ही कर सकते हैं, उससे ये दूर रह जाते हैं, कहीं ना कहीं चूक जाते हैं ये पर्सन। थ्री ऑफ सोर्ड्स। मुझे लगता है कि ये ना अभी थोड़ा सा टाइम चाहते हैं आपसे, आपसे आपकी मेमोरी से। वैसे तो बात नहीं हो रही है, कार्ड्स आज बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, इनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा डायनेमिक है, मुझे ऐसा लग रहा है। हो सकता है कि इनको आप पर बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आ रहा हो, या ये भी मान लो कि गुस्से गुस्से में इनका मन कर रहा हो कि आपसे बात करे, आपसे क्लैरिटी मांगे, ये भी होने के बहुत ज़्यादा चांसेस मुझे लग रहे हैं। देखिए मैंने बोला था ना, हो सकता है बात करने के चांसेस हो। यहाँ पे नाइट ऑफ कप्स का कार्ड आ गया है, ठीक है। और ये देखो कितने ज़्यादा इमोशनल एनर्जी ये महसूस कर रहे हैं। आपने वो देखा है मार्शी लैंड जो होता है, जल जिसे दलदल बोलते हैं, ठीक है। एक बार आप उसमें फंस गए और आप जितना निकलने की कोशिश करते हो उसके अंदर चले जाते हो, है ना, वो आपको अंदर की ओर खींचती है। वैसा ही मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपके पर्सन जितनी आपसे नफरत कर रहे हैं, जितने भी इनके मिक्स्ड इमोशंस आ रहे हैं, उतना ही खुद को आपके करीब महसूस कर रहे हैं। दूसरा ये मैं देख रही हूँ, ये आपकी यादों से थोड़ा सा छुटकारा चाहते हैं, ठीक है। वो सोच रहे हैं कि खुद के साथ अभी थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना है। तभी यहाँ पे कार्ड आया था ना फूल का, कि ये खुद कुछ एक्सप्लोर करना चाहते हैं अपने लिए, और ये बिना सोचे समझे ऐसा डिसाइड कर रहे हैं, तो इनके लिए ये बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है। यहाँ पे सेवन ऑफ कॉइन्स आके पूरी तरीके से कंफर्म हो गया है कि आपके साथ ना ये कुछ भी चाहेंगे तो वो लॉन्ग टर्म होगा, जिसमें इनका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होना चाहिए। जी हाँ, मैरिज हो गया, कोई बॉन्डिंग हो गई, कोई अग्रीमेंट हो गया, इस टाइप की चीज़ें चाहेंगे जो लॉन्ग टर्म हो, ठीक है। और ऐसा लग रहा है कि ये कोई भी चीज़ आपके साथ टाइम पास के लिए नहीं करेंगे, क्योंकि टाइम पास इनका होगा नहीं। अगर ये एक बार आपके टच में आ गए और फिर ये फिर से अलग हो गए तो मुझे नहीं लगता कि इनके लिए ईजी रहेगा। तो यहाँ पे कोई सेरेमनी हो रही है ऐसा लग रहा है। हो सकता है आपकी घर में कोई होने वाली शादी है रिसेंटली, या कोई हवन करने की सोच रहे हो या कराया गया है, तो उससे आपकी माइंडसेट में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी में दिखाई दे रहा है, पॉजिटिविटी देख रही हूँ। प्लस आपके मन में खुद को लेके जो फीलिंग्स थी वो मुझे चेंज होती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है बहुत ज़्यादा, ठीक है। आपके पर्सन की तरफ से कुछ मैसेजेस देख लेते हैं। तीन मैसेजेस एक साथ आ गए हैं। सबसे पहला मैसेज है यहाँ पे प्यार। ये कहना चाहते हैं कि आज भी ये आपसे उतना ही प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा प्यार है। देखिए ये अपनी गलती को जानते हैं पर ये आपके सामने मानते नहीं हैं, उस चीज़ को ये दिल में दफन करके रखते हैं। इसीलिए जब तक वो चीज़ें रहती हैं ना दिल में, तो वो इकट्ठी हो हो के कुछ और ही बन जाती है, या तो गुस्सा बन जाता है, है ना, कुछ भी। मीटिंग नाइट ऑफ कप्स यहाँ पे आया था।
ठीक है, मिलकर हो सकता है कि ये बहुत ज़्यादा गुस्सा निकालें या आपको कुछ बोलें और आप चुपचाप सुनते रहो, इसकी भी पॉसिबिलिटी है। तो meeting, they want to meet you definitely, meeting is on their mind. फिर से तीन तीन चार चार कार्ड आ गए हैं। बर्बाद, ये कह रहे हैं कि ये पूरी तरीके से बर्बाद हो चुके हैं आपसे दूर जाने के बाद। सेपरेशन है जिसकी वजह से इनका मन बिल्कुल भी नहीं लगता है। फैसला, फैसला लेना चाहते हैं। देखिए जैसे कि ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड है आपको लेके, तो आपके लिए ये फैसला लेना चाहते हैं, आपके लिए ये चाहते हैं कि ये आपके करीब आएँ, आपसे चीज़ों को सॉल्व करें। फाइनली, फाइनली का कार्ड यहाँ पे आ गया है। फाइनली का मतलब ये है कि उस पल का इंतज़ार करते करते इनका सब्र टूटता जा रहा है, जहाँ पे कि वो पल सीरियसली आ जाए और पता चल जाए कि हाँ अब तो कल मिलना है या आज मिलना होगा। इनसिक्योर, देख लो, फिक्र है किसके साथ हो, कहाँ हो, कहीं आपके लाइफ में कोई ऑप्शंस ऐसे तो नहीं जिनके बारे में ये जानते ना हो, कहीं इनका आना या आपके साथ टाइम स्पेंड करना वेस्ट ना चला जाए। इनसिक्योर है इस रिलेशनशिप को लेके। पागलपन, पागलपन का कार्ड यहाँ पे आ गया है। ओ माय गॉड, पागलपन, और यहाँ पे बोल रहे हैं रिग्रेट, पछतावा तो डेफिनेटली है, प्लस एक तरीके से बुरा भी लगता है इनको खुद के एक्शंस के लिए, खुद के डिसीजंस के लिए, और जितने भी डिले हो रहा है इनकी वजह से उन सभी चीज़ों के लिए। ये रीडिंग कैसी लगी बता के ज़रूर जाना, कमेंट सेक्शन में अपना प्यार ज़रूर दिखा के जाना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग आ गई है, जल्दी से देख लो। मैं मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए God bless you, love you all, bye.